So hey guys, Ash vs Master के पार्ट 4 में आप सभी का स्वागत है। तो एपिसोड स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को बता दूं, अगर आपने इसका पिछला पार्ट यानी कि पार्ट 3 नहीं देखा तो पहले वो जाके देख लो, तभी आपको ये वाला पार्ट समझ में आने वाला है। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पिछले एपिसोड में हमने देखा ऐश केचम का सेकंड बैटल होता है उसके पुराना राइवल एजे के साथ, और ऐश केचम इस मैच में एजे को हरा के आगे बढ़ जाता है। लेकिन बाद में उसे पता चलता है उसका फ्रेंड गैरी और अलान ये दोनों ही अपना मैच हार चुके हैं। इसका मतलब ये दोनों टूर्नामेंट से बाहर हो चुके हैं। और अलान को हराया टोवाइस ने और गैरी को हराया एक मिस्टीरियस ट्रेनर ने, और उनके फ्रेंड ये मैच हार चुके हैं। ये देखकर ऐश को बहुत ज्यादा बुरा लगता है और ऐश का नेक्स्ट बैटल होने वाला है फ्रीड के साथ। तो अब आगे Ash वर्सेस फ्रीड की बैटल कल होने वाली है, लेकिन आज हम पोकेमॉन सेंटर में देखते हैं जहां पर ऐश केचम होता है और हम देखते हैं ऐश केचम प्रोफेसर ओक से पीसी पे बात कर रहा है। तभी उधर से प्रोफेसर ओक बोलते हैं, तो ऐश तुम टॉप 16 में पहुंच चुके हो, बहुत बढ़िया। लेकिन दूसरी तरफ मुझे यकीन नहीं हो रहा कि गैरी और अलान ये मैच हार चुके हैं और टूर्नामेंट से बाहर हो चुके हैं। फिर ऐश बोलता है, हाँ प्रोफेसर ओक आपने बिल्कुल सही कहा, मैं अलान का तो समझ सकता हूँ कि वो टोवाइस से हारा और मुझे पता है टोवाइस बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, लेकिन गैरी जिससे हारा वो आखिरकार ट्रेनर कौन था? और गैरी ने बताया उसने गैरी को एक ही पोकेमॉन से हरा दिया, आखिरकार ये है कौन? फिर प्रोफेसर ओक बोलते हैं, ऐश छोड़ो, तुम उन बातों पर ध्यान मत दो, अभी के लिए अच्छा होगा तुम अपने नेक्स्ट मैच में फोकस करो। तो ऐश तुम्हारा नेक्स्ट अपोनेंट कौन है? प्रोफेसर ओक, मेरे नेक्स्ट अपोनेंट का नाम फ्रीड है और मैंने उसका प्रोफाइल देखा और देखने से तो ऐसा लग रहा है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। तभी प्रोफेसर ओक बोलते हैं, तो ऐश तुम उसके खिलाफ कौन सा पोकेमॉन यूज करने वाले हो? फिर ऐश बोलता है, हाँ मैं मेलमेटल और पिकाचू की सोच रहा हूँ, लेकिन मैं तीसरा पोकेमॉन कौन सा होगा मैंने अभी नहीं सोचा, लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है फ्रीड स्ट्रांग है, इसलिए मुझे लगता है मुझे कोई एक्सपीरियंस पोकेमॉन यूज करना पड़ेगा। अरे हाँ समझ गया प्रोफेसर ओक, क्या आप उसे भेज सकते हैं? तो अब मैच के दिन, तो आज Ash वर्सेस फ्रीड की बैटल होने वाली है और जो भी इस बैटल में जीतेगा वो जाएगा टॉप 8 में। लेकिन क्योंकि ये बैटल टॉप 16 के अंडर हो रही है, इसका मतलब अब जितनी बैटल होने वाले हैं वो सभी एक स्टेडियम में होगा। तो चलो अब ग्राउंड की तरफ चलते हैं। हम देखते हैं हमारा हीरो Ash केचम ग्राउंड पे आ चुका है और उसका अपोनेंट फ्रीड भी ग्राउंड पे पहुंच चुका है। और ऐश जैसे ही फ्रीड को देखता है वो थोड़ा शॉक हो जाता है, क्योंकि जैसे ऐश ने पिकाचू को अपने शोल्डर पर बैठा रखा है, उसके अपोनेंट यानी कि फ्रीड के पास भी एक पिकाचू होता है जो कि बिल्कुल ऐश के पिकाचू की तरह उसके शोल्डर पर बैठा हुआ है। और ये देखकर ऐश को थोड़ा अच्छा लगता है। तभी रेफरी बोलता है, ये बैटल 3v3 की होने वाली है और इस बैटल में तुम एक फिनोमेना का यूज कर सकते हो, लेकिन जब किसी ट्रेनर के सभी पोकेमॉन लड़ने के काबिल नहीं होंगे, इसका मतलब वो ट्रेनर हार जाएगा। तो चलो बैटल स्टार्ट करो। हम देखते हैं फ्रीड अपना पहला पोकेमॉन पिकाचू को भेजता है और अपने पिकाचू को भेजते ही फ्रीड बोलता है, चैंपियन ऐश केचम, आज मेरी बैटल तुमसे हो रही है, मुझे सच में अच्छा लगा और मुझे पता है तुम्हारा पिकाचू कितना स्ट्रांग है, इसलिए मेरी एक रिक्वेस्ट है, क्या तुम अपने पिकाचू को मेरे पिकाचू से फाइट करवा सकते हो? क्योंकि हमें स्ट्रॉन्गेस्ट बनना है और स्ट्रॉन्गेस्ट बनने के लिए हमें स्ट्रॉन्गेस्ट को हराना पड़ेगा। तभी ऐश बोलता है, हाँ क्यों नहीं, तुम्हारी इच्छा पूरी होगी।
पिकाचू चलो इसे जीतते हैं।
पिकाचू थंडर का यूज करो। तभी फ्रीड बोलता है कैप्टन पिकाचू तुम भी थंडर का जलवा दिखाओ। और हम देखते हैं दोनों ही पिकाचू थंडर का यूज कर देते हैं और दोनों के थंडर अटैक बहुत ज्यादा पावरफुल होते हैं जो कि आपस में क्लैश हो जाते हैं। तभी ऐश बोलता है पिकाचू यही टाइम है, क्विक अटैक का यूज करो। तभी हम ऐश के पिकाचू को देखते हैं जो कि बहुत जल्दी से कैप्टन पिकाचू को एक क्विक अटैक मार देता है, जिससे फ्रीड के पिकाचू को चोट पहुंचती है। तभी फ्रीड बोलता है पिकाचू हम भी हार नहीं मानेंगे, क्विक अटैक का यूज करके थंडर पंच का यूज करो। और हम फ्रीड के पिकाचू को देखते हैं जो कि बहुत ज्यादा तेज होता है और अपनी तेज स्पीड के कारण वो ऐश के पिकाचू को थंडर पंच मार देता है और फ्रीड के पिकाचू को थंडर पंच आता है। ये देखकर ऐश केचम बहुत ज्यादा शॉक हो जाता है। तभी ऐश बोलता है फ्रीड तुम्हारा पिकाचू थंडर पंच का यूज कर सकता है, ये तो कमाल की बात है। तो अब सुनो, मेरी भी एक रिक्वेस्ट है, जब मैं तुम्हें हरा दूंगा तो क्या तुम्हारा पिकाचू मेरे पिकाचू को थंडर पंच सिखा सकता है? तभी फ्रीड बोलता है हाँ क्यों नहीं चैंपियन, लेकिन उसके लिए तुम्हें मुझे पहले हराना पड़ेगा।
कैप्टन पिकाचू वॉल टैकल का यूज करो।
फिर ऐश बोलता है पिकाचू आयरन टेल से उसे डिफेंस करो। और फ्रीड का पिकाचू जैसे अपने अटैक के साथ आगे बढ़ता है अपने आयरन टेल से उसे डिफेंस कर देता है और ये देखकर फ्रीड बहुत ज्यादा शॉक हो जाता है। तभी ऐश बोलता है पिकाचू यही टाइम है, इलेक्ट्रो बॉल का यूज करो। तभी हम देखते हैं ऐश का पिकाचू कैप्टन पिकाचू पे इलेक्ट्रो बॉल मार देता है, जिसकी वजह से कैप्टन पिकाचू को बहुत ज्यादा दर्द होता है। तभी फ्रीड बोलता है पिकाचू हम ऐसे हार नहीं मान सकते, चलो इस बार तुम आयरन टेल का यूज करो। तभी उधर से ऐश बोलता है पिकाचू तुम भी आयरन टेल का यूज करके उसे ब्लॉक करो। फिर हम देखते हैं दोनों ही पोकेमॉन एक बार फिर से सेम अटैक करते हैं, जिसकी वजह से ये दोनों अटैक क्लैश हो जाते हैं। तभी हम फ्रीड को देखते हैं जो कि बोलता है अब ये बैटल खत्म होने वाली है चैंपियन। इधर ऐश भी बोलता है हाँ चलो इसे खत्म करते हैं। फिर फ्रीड बोलता है कैप्टन पिकाचू चलो अपनी पूरी ताकत से बॉल टैकल का यूज करो। इधर ऐश केचम बोलता है पिकाचू अपनी पूरी ताकत से ग्राउंड पर आयरन टेल का यूज करो और उसके बाद एक बार फिर से अपनी पूरी ताकत से थंडर का यूज करो। तभी हम देखते हैं कैप्टन पिकाचू अपने बॉल टैकल के साथ ऐश के पिकाचू की तरफ बढ़ रहा है। तभी हम ऐश के पिकाचू को देखते हैं जो कि ग्राउंड में एक खतरनाक आयरन टेल मार देता है, जिसकी वजह से फ्रीड के पिकाचू का अटैक ब्लॉक हो जाता है। और तभी ऐश का पिकाचू यूज करता है थंडर का और ये डायरेक्ट हिट जाके कैप्टन पिकाचू पर लग जाता है, जिसकी वजह से फ्रीड का पिकाचू ये मैच हार जाता है। इसका मतलब फर्स्ट राउंड के विनर है ऐश का पिकाचू। तभी हम फ्रीड को देखते हैं जो कि ऐश केचम को बोलता है एक चैंपियन के स्ट्रॉन्गेस्ट पोकेमॉन से मुझे यही उम्मीद थी। तभी ऐश बोलता है फ्रीड तुम भी बहुत ज़्यादा पावरफुल हो, क्योंकि मेरा पिकाचू भी अपनी लिमिट पे था और सच में तुम बहुत अच्छा लड़े, तो चलो अपना दूसरा पोकेमॉन बाहर लाओ। तभी फ्रीड बोलता है हाँ क्यों नहीं, चारिज़ार्ड बाहर आओ। फ्रीड का दूसरा पोकेमॉन चारिज़ार्ड होता है। ये देखकर हम ऐश को देखते हैं जो कि बोलता है हाँ एक चारिज़ार्ड, पिकाचू तुम कुछ देर आराम करो, इस राउंड को ये संभाल लेगा, बाहर आओ और अपनी ताकत दिखाओ। हम देखते हैं ऐश केचम अपना दूसरा पोकेमॉन निकालता है जो कि होता है ऐश का खूंखार पोकेमॉन इन्फर्नेप।
चार्जर फ्लेम थ्रो का यूज करो।
इन्फर्नेप तुम भी इसे डिफेंस करने के लिए फ्लेम थ्रो का यूज करो। फ्रीड का चार्जर और एस का इन्फर्नेप दोनों सेम अटैक कर देते हैं, जिसकी वजह से दोनों अटैक ब्लॉक हो जाते हैं। तभी एस बोलता है
इन्फर्नेप अभी माच पंच का यूज करो।
फिर हम देखते हैं एस का इन्फर्नेप थोड़ा फास्ट होने के कारण फ्रीड के चार्जर को माच पंच मार देता है, जिसकी वजह से चार्जर को थोड़ा डैमेज होता है। तभी फ्रीड बोलता है फिर हम चार्जर को देखते हैं जो कि एस के इन्फर्नेप पे ड्रैगन क्लॉ मार देता है, जिसकी वजह से इन्फर्नेप को डैमेज होता है।
चार्जर ड्रैगन क्लॉ।
तभी फ्रीड फिर से बोलता है चार्जर सेक्समिटॉस का यूज करो। और एक बार फिर से फ्रीड का चार्जर एस के इन्फर्नेप को सेक्समिटॉस मार देता है।
तभी एस बोलता है इन्फर्नेप ये अच्छा मौका है, डिग का यूज करो।
और फिर हम एस के इन्फर्नेप को देखते हैं जो कि डिग अटैक का यूज करता है और फ्रीड के चार्जर को ये अटैक लग भी जाता है। और क्योंकि ये अटैक चार्जर पर सुपर इफेक्टेड है इसलिए चार्जर को बहुत ज्यादा डैमेज होता है। तभी हम एस केचम को देखते हैं जो कि अपने इन्फर्नेप को वापस बुलाता है और बोलता है
इन्फर्नेप तुम वापिस आओ, इस बैटल को इस पर छोड़ दो, मेलमेटल बाहर आओ।
मेलमेटल हाइपर बीम का यूज करो। हम देखते हैं एस का मेलमेटल आते ही हाइपर बीम का यूज कर देता है और ये अटैक जाकर चार्जर को लग भी जाता है, जिसकी वजह से चार्जर को बहुत ज्यादा डैमेज होता है। तभी फ्रीड बोलता है
चार्जर हार मत मानना क्योंकि टाइप एडवांटेज हमारे पास है, चलो एक बार फुल पावर में फायर ब्लास्ट का यूज करो।
हम देखते हैं चार्जर एक पावरफुल अटैक यानी कि फायर ब्लास्ट एस के मेलमेटल पर मार देता है, जिसकी वजह से मेलमेटल को बहुत ज्यादा डैमेज होता है। फिर एस बोलता है मेलमेटल हार मत मानना, इस अटैक से तुम्हें कुछ नहीं होगा, चलो मेलमेटल फ्लैश कैनन का यूज करो। मेलमेटल का ये फ्लैश कैनन जाकर चार्जर को लग जाता है, जिसकी वजह से चार्जर को बहुत ज्यादा डैमेज होता है। तभी फ्रीड बोलता है बस बहुत हुआ एस केचम, अभी मैच में खत्म करने वाला हूँ। चार्जर अपनी पूरी ताकत से इन्फर्नो का यूज करो। और फिर हम देखते हैं फ्रीड का चार्जर अपना स्ट्रॉन्गेस्ट मूव यानी कि इन्फर्नो का यूज कर देता है और ये मूव इतना ज्यादा फास्ट और इतना ज्यादा पावरफुल होता है जो कि जाके एस के मेलमेटल को लग जाता है, जिसकी वजह से एस का मेलमेटल एक क्रिटिकल सिचुएशन में आ चुका था। तभी एस बोलता है मेलमेटल हम ऐसे हार नहीं मान सकते, चलो अपनी पूरी ताकत से गीगा इम्पैक्ट का यूज करो। इस बार हम मेलमेटल को देखते हैं जो कि एक powerful attack giga impact Charizard पर मार देता है और ये अटैक इतना ज़्यादा पावरफुल होता है जिसकी वजह से फ्रीड का चार्जर ये मैच हार जाता है। इसका मतलब राउंड 2 का विनर है एस केचम। और एस ने फ्रीड के दो पोकेमॉन हरा दिए लेकिन एस का एक भी पोकेमॉन नहीं हारा। ये देखकर फ्रीड बोलता है बहुत बढ़िया, एक चैंपियन से मैंने यही उम्मीद रखी थी, लेकिन अब जो मेरा पोकेमॉन आ रहा है एस केचम तुमको तबाह कर देगा। एंटाई बाहर आओ, एंटाई एक्सट्रीम स्पीड का यूज करो। हम देखते हैं फ्रीड अपना लास्ट पोकेमॉन एंटाई को निकालता है और एंटाई आते ही एक्सट्रीम स्पीड का यूज कर देता है जो कि जाकर मेलमेटल को लग भी जाता है, जिसकी वजह से एस का मेलमेटल बहुत ज्यादा दर्द होता है। तभी एस बोलता है मेलमेटल हार मत मानना, हम इतनी जल्दी नहीं हारने वाले, चलो अपनी पूरी ताकत से हाइपर बीम का यूज करो। फिर हम देखते हैं एस का मेलमेटल अपनी पूरी ताकत से हाइपर बीम का यूज कर देता है और ये अटैक जाके फ्रीड के एंटाई को लग भी जाता है, जिसकी वजह से एंटाई को थोड़ा दर्द होता है। तभी फ्रीड बोलता है एस अभी राउंड खत्म होने वाला है,
एंटाई चलो सेकंड फायर का यूज करो।
तभी हम देखते हैं एंटाई एक पावरफुल अटैक सेकंड फायर का यूज कर देता है और ये अटैक सीधा आके मेलमेटल को लग भी जाता है, जिसकी वजह से एस का मेलमेटल ये मैच हार जाता है। फिर हम देखते हैं एस अपने मेलमेटल को वापस बुलाता है और बोलता है मेलमेटल तुमने अच्छा काम किया, अब आराम करो।
पिकाचू आ जाओ।
पिकाचू चलो अपनी थंडर की पावर दिखाते हैं। ऐश अपना दूसरा पोकेमॉन पिकाचू को बुलाता है और पिकाचू आते ही थंडर का यूज कर देता है और पिकाचू को ये अटैक एंटाई को लग जाता है, जिससे एंटाई को थोड़ा दर्द होता है।
तभी फ्रीड फिर से बोलता है एंटाई फायर ब्लास्ट का यूज करो।
लेकिन इधर ऐश केचम बोलता है और एंटाई पे आयरन टेल का यूज करो।
पिकाचू इस अटैक से बचो
फिर हम देखते हैं एंटाई जैसे अपना फायर ब्लास्ट यूज करता है, पिकाचू उस अटैक से बच जाता है और फिर पिकाचू अपना आयरन टेल एंटाई को मार देता है, जिससे एक बार फिर से एंटाई को चोट पहुंचती है। तभी ऐश फिर से बोलता है पिकाचू यही अच्छा मौका है, इलेक्ट्रो बॉल का यूज करो। एंड एक बार हम फिर से देखते हैं ऐश का पिकाचू एंटाई पे इलेक्ट्रो बॉल मार देता है, जिससे एंटाई को अटैक करने में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है। ऐश केचम फिर से बोलता है पिकाचू अटैक करने में रुकना मत, चलो अपनी पूरी ताकत थंडर का यूज करो। इस बार हम पिकाचू को देखते हैं जो कि अपना स्ट्रॉन्गेस्ट अटैक यानी थंडर का यूज कर देता है और ये अटैक भी जाके एंटाई को लग जाता है। और इस अटैक को मिला के एंटाई ने लगातार 3 अटैक को सहन कर लिया है, जिसकी वजह से हम एंटाई को देखते हैं जो कि बहुत ज्यादा थक जाता है। तभी फ्रीड बोलता है एंटाई अब बहुत हुआ, चलो इस मैच को खत्म करते हैं, अपनी फुल पावर से इरप्शन का यूज करो। तभी हम देखते हैं फ्रीड का एंटाई अपना स्ट्रॉन्गेस्ट अटैक यानी इरप्शन का यूज कर देता है और ये अटैक इतना ज्यादा पावरफुल होता है जिसकी वजह से ऐश के पिकाचू को बचने का मौका नहीं मिलता और ये अटैक ऐश के पिकाचू को लग जाता है, जिसकी वजह से ऐश का पिकाचू ये मैच हार जाता है। और पिकाचू अब हार चुका है, इसका मतलब ऐश के पास एक पोकेमॉन और फ्रीड के पास एक पोकेमॉन बचे हैं। फिर हम ऐश को देखते हैं जो कि फ्रीड को बोलता है फ्रीड आखिरकार तुम्हें मानना पड़ेगा, मुझे पहले से लगा था तुम स्ट्रांग हो गए, लेकिन इतने ज़्यादा स्ट्रांग ये मैंने सोचा भी नहीं था। लेकिन अफसोस ये मैच तो मैं जीतने वाला हूँ।
इन्फर्नेप अपना जलवा दिखाओ।
फिर हम देखते हैं ऐश केचम का लास्ट पोकेमॉन यानी इन्फर्नेप बाहर आता है। तभी ऐश बोलता है इन्फर्नेप डिग अटैक का यूज करो और हम देखते हैं इन्फर्नेप आते ही डिग अटैक का यूज कर देता है और ये अटैक एंटाई पे सुपर इफेक्टिव होता है, जिसकी वजह से एंटाई को बहुत ज्यादा चोट पहुंचती है। तभी फ्रीड फिर से बोलता है एंटाई एक्स्ट्रा सेंसरी का यूज करो और एंटाई का ये अटैक बहुत ज्यादा पावरफुल होता है जो कि जाके ऐश के इन्फर्नेप को सीधा लग जाता है, जिसकी वजह से इन्फर्नेप को भी डैमेज पहुंचता है। फिर ऐश बोलता है
इन्फर्नेप चलो अपनी फुल पावर से क्लोज कॉम्बैट का यूज करो।
इस बार हम देखते हैं ऐश का Infernape strongest fire type attack कर देता है और ये अटैक जाके एंटाई को लग भी जाता है, जिससे एंटाई को भी बहुत ज्यादा डैमेज होता है। और अपने एंटाई को डैमेज होते हुए देख हम फ्रीड को देखते हैं जो कि बोलता है ऐश अब ये राउंड खत्म होने वाला है,
एंटाई सेकंड फायर का यूज करो।
फिर हम देखते हैं एंटाई एक पावरफुल अटैक सेकंड फायर का यूज कर देता है और ये अटैक जाके ऐश के इन्फर्नेप को लग भी जाता है और ये एक फायर टाइप अटैक होने के बावजूद भी ऐश के इन्फर्नेप को बहुत ज्यादा डैमेज होता है, जिसकी वजह से ऐश का इन्फर्नेप ग्राउंड पे गिर जाता है और ऐश का इन्फर्नेप ग्राउंड पे गिर चुका है। ये देखकर हम फ्रीड को देखते हैं जो कि बोलता है लो ऐश तुम्हारा इन्फर्नेप हार चुका है, इसका मतलब मैं जीत चुका हूँ। और फ्रीड की ऐसी बातें सुनकर हम ऐश को देखते हैं जो कि एक स्माइल करता है और बोलता है क्या फ्रीड तुम जीत चुके हो, तुम्हें सच में ऐसा लगता है? तुमने शायद ध्यान नहीं दिया, मैं स्माइल कर रहा हूँ और मैं स्माइल कर रहा हूँ, इसका मतलब ये मैच तो अभी स्टार्ट हुआ है क्योंकि तुमने मेरे इन्फर्नेप को गुस्सा दिला दिया है। तभी हम देखते हैं ऐश के इन्फर्नेप का ब्लेज एक्टिवेट हो जाता है और इन्फर्नेप की ऐसी पावर देखकर हम फ्रीड को देखते हैं जो कि बहुत ज़्यादा शौक हो जाता है और बोलता है क्या ये कौन सी पावर है? इसकी पावर तो एकदम से बहुत ज़्यादा बढ़ गई। एंटाई फायर ब्लास्ट का यूज़ करो, इन्फर्नेप अपनी पूरी पावर से फ्लेम थ्रो का यूज़ करो। तभी हम देखते हैं एंटाई और इन्फर्नेप दोनों अपना अटैक कर देते हैं, लेकिन इन्फर्नेप का अटैक इस बार कुछ ज़्यादा पावरफुल होता है, जो कि आगे सीधा एंटाई को लग जाता है, जिससे एंटाई को बहुत ज़्यादा डैमेज होता है। तभी फ्रीड फिर से बोलता है, एंटाई हार मत मानना, हम ये मैच जीतने वाले हैं, चलो एक फाइनल अटैक, एंटाई अपनी फुल पावर से इरप्शन का यूज करो। उधर ऐश बोलता है, फ्रीड मैंने तुम्हें कहा ना तुम कुछ भी कर लो लेकिन अब तुम जीत नहीं सकते। इन्फर्नेप चलो तुम भी अपनी फुल पावर से फ्लेम ब्लिट्ज का यूज करो। फिर हम देखते हैं एंटाई का इरप्शन और इन्फर्नेप का फ्लेम ब्लिट्ज आपस में आकर टकरा जाते हैं, जिससे कि स्टेडियम में बहुत बड़ा धमाका होता है और धमाके की वजह से स्टेडियम में कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। लेकिन कुछ देर बाद जैसे ही धुआं हटता है हम देखते हैं फ्रीड का एंटाई नीचे गिरा हुआ है और ऐश का इन्फर्नेप खड़ा है। इसका मतलब इस राउंड का विनर है इन्फर्नेप, यानी इस पूरे मैच का विनर है ऐश केचम। तो फाइनली ऐश ने डिफीट कर दिया कैप्टन फ्रीड को। एंड तभी हम फ्रीड को देखते हैं जो कि अपने एंटाई को वापस बुलाता है और बोलता है, एंटाई तुम बहुत अच्छा लड़े। और फ्रीड ऐश के पास भी आता है और उसे बोलता है, ऐश केचम the champion, सच में तुम बहुत स्ट्रांग हो। तो ऐश अगली बार हम जब भी मिलेंगे तो मेरा पिकाचू तुम्हारे पिकाचू को थंडर पंच सिखाएगा, और ये बात भूलना मत। और हाँ, इस टूर्नामेंट को तुम्हें जीतना, चाहे कुछ भी हो जाए। फिर ऐश बोलता है, thank you freed, लेकिन कुछ भी कहो तुम बहुत ज़्यादा पावरफुल हो। आज के बैटल से मैंने बहुत चीज़ नई सीखी है, और रही बात टूर्नामेंट जीतने की, तो मैं वो तुमसे वादा करता हूँ इस टूर्नामेंट को तो मैं जीतने वाला हूँ। इतना बोलते हम कैप्टन फ्रीड और ऐश केचम को देखते हैं जो कि अपने अपने रास्ते चले जाते हैं। और ऐश जैसे नारंजा कैप्टन के पास आता है, हम देखते हैं वहाँ पर पॉल होता है और ऐश जैसे पॉल से मिलता है वो बोलता है, पॉल मैंने आज अपने अपोनेंट को हरा दिया और आज का मेरा अपोनेंट बहुत ज़्यादा पावरफुल था। तो पॉल तुम्हारा आज का मैच कैसा गया और आज तुम्हारा अपोनेंट कौन था? ऐश की बातें सुनकर हम पॉल को देखते हैं जो थोड़े गुस्से में बोलता है, तो तुम जीत गए, अच्छी बात है, लेकिन ऐश एक बुरी खबर है, मैं ये राउंड हार चुका हूँ। और रही बात मेरे अपोनेंट की, तो वो कोई और नहीं, वो था ब्रैंडन। मैंने उसको अच्छी खासी टक्कर दी, लेकिन एंड the and वो जीत गया। और पॉल ये राउंड हार चुका है ये देखकर हम ऐश को देखते हैं जो कि बहुत ज़्यादा शौक होकर बोलता है, क्या पॉल तुम भी, मतलब अलान और गैरी की तरह तुम भी बाहर हो गए? आखिरकार ये सब हो क्या रहा है और क्या ब्रैंडन ने तुम्हें हराया है? मतलब वो भी इस टूर्नामेंट में आया है? पॉल कोई बात नहीं, तुम देखना ब्रैंडन से मैं तुम्हारा बदला जरूर लूंगा। तो चलो ठीक है गाइस, इस पार्ट के लिए इतना रखते हैं। एंड I hope आपको ये एपिसोड काफी ज़्यादा पसंद आया होगा। और देखो अगर ऐसा ही है और तुम नए बंदे हो तो भाई क्या कर रहे हो, एक लाइक और एक सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि फ्यूचर में आपको ऐसे कमाल के एपिसोड देखने को मिलने वाले हैं। और देखो अगर आपको ये सीरीज बहुत ज़्यादा पसंद आ चुका है तो प्लीज यार एक और काम कर दो, बस हो सके तो थोड़ा शेयर कर दो प्लीज भाई, कर दो यार, तुम्हारा कुछ नहीं जाता। और नेक्स्ट पार्ट के लिए 1K likes and 200 comment, तो भाई क्या कर रहे हो, जाओ फटाफट कंप्लीट करो। तो चलो ठीक है, वीडियो खत्म। और क्या तुम इंस्टा यूज़ करते हो? अगर करते हो तो भाई क्या कर रहे हो, जाके फॉलो करो, आईडी ये रही।